हलो दोस्तो आज का सब्जेक है what is SGX Nifty इसके पहले SGX क्या है वो जानते है SGX सिंगापूर एक्षेंज का शॉर्ट होम है जैसे कि हमारे यहाँ NAC नेशनल स्टॉक एक्षेंज और BAC Bombay Stock Exchange है ऐसे ही SGX Singapore Exchange Limited के नाम से जाना जाता है SGX Asia का Leading Stock Exchange है और SGX में यानि कि Singapore Stock Exchange में जो movement होती है जो up-down होता है और जो volatility होती है वो Asia के और बाजारों में भी इसका effect निश्चित रुप से पढ़ता है SGX Nifty जो कि Singapore Nifty के नाम से जाने वाली इंडिया की ही derivative products है और वो legal है और officially Singapore Stock Exchange में listed है और वहां traded भी होती है इंडिया की Nifty जो कि इंडिया में trade होती है जो 9.15 से 3.30 बज़े तक यानि कि 6 घंटे के आसपास trade होती है वैसे ही Singapore की Nifty इंडिया के टाइम के अनुसार सुबह में 6.30 से लेके रात को 11.30 बज़े तक trade होती है तो ये Singapore Nifty का काफी लंबा टाइम है क्योंकि Singapore Stock Exchange इतना लंबा टाइम से trade होता है और Singapore Nifty इतने लंबे समय तक trade होने की वज़़ से वर्ल के political news, economic news, government के तरह तरह के important data इंडिया release होता है इसकी effect Singapore Nifty के ऊपर पड़ती है और वही effect जब हमारा इंडिया का market सवा 9 बज़े पे open होने वाला होता है तब भारतिया market के ऊपर निच्च तरुप से पड़ती है अगर Singapore Nifty भारत के सवा 9 बज़े open होने वाले market से पहले 20 point positive trade हो रही होती है तो भारतिया market जब open होता है सवा 9 बज़े तब उसकी positive effect आप देख सकेंगे उससे उल्टा अगर Singapore Nifty minus 20 point याने के negative zone में अगर trade हो रही होती है तो उसी की effect 79 बज़े जब इंडियन market open होता है तो उसकी negative effect निच्च तरुप से पड़ती है देखे 1992 की तरह अब ऐसा होने वाला नहीं है कि कोई महता साब आएंगे और banking system का फाइदा उठा के और 5000 क्रोर का scandal करके market को एक बहुत ही उचाई पर ले जाएंगे या तो कोई stocks को 200 रूपय से 9000 रूपय तक सिर्फ तिन महिने में ले जाएंगे अब ऐसा होने वाला नहीं है कोकि अब हमारा market global हो गया है तो friends मैं भी जब market open होती है तो Singapore निफ्टी का रूख क्या है वो uptrend में है यानि कि green zone में trade हो रही है या तो flat है वो मैं जरूर देखता हूँ तो ऐसा आप कहां से देख सकते हैं भारतिय बाजार open होने से पहले Singapore निफ्टी का हम कहां से पता लगा सकते हैं तो एक ऐसी application की बात मैं आज आपको करने वाला हूँ जो कि आप भी पता लगा सकेंगे कि Singapore निफ्टी का रूख की स्तरब है तो आए चलते हैं Google Play Store में अपना Google Play Store open कर लीजिये और इसमें type कर लीजिये IIFL Limited तो इसमें India Info Line की application आपको दिखाई देगी वो आप download बटन पे click करके इसको download कर लीजिये मैंने already India Info Line की application डाउनलोड कर ली है India Info Line की application डाउनलोड करने के लिए आपको उनका client होने की जरूरत नहीं है वो free है और हमें जो जो important information चाहिए वो हम ले सकते हैं इसका client होने की जरूरत नहीं है अगर आप इसका client है तो आप उनके अंदर login करके आप trade कर सकते है और ज्यादा detail आप study कर सकते है मगर जो लोग India Info Line के client नहीं है वो बहुत ही अच्छी और important information आप पा सकते है तो market open होने से पहले यानि के सबा 9 बचे से पहले अगर आपने India Info Line की application already download कर ली है तो उनका message आ जाएगा कि Singapore Nifty किस zone में trade हो रही है एक दूसरी मैं आपको बात बता दू कि India Info Line में एक alert भी है और आप alert में जाके जिस stocks में आपने काम किया है अगर आप computer के सामने नहीं है कहीं बार गए हो important काम से तो उसमें alert लगा सकते है और suppose कि आप किसी resistance या किसी support level की price आप जानना चाहते है कि यहां तक breakout हुई की नहीं यहां तक आई की नहीं तो India Info Line की app में alert बटन है इसके उपर जाके आप alert set कर सकते है और अगर आपका smartphone आपकी जेब में हो तो भी बहुत अच्छी से आवाज आपको सुनाई देगी और आप mobile open करके उसमें देख सकते है कि आपके stocks ने support trigger किया है या bottom trigger किया है याने की तो आप आपका traded stocks देख सकते है कि यह support पे आया है या resistance पे आया है तो यह बहुत ही अच्छी facility है और तीसरी एक अच्छी facility है कि जिन-जिन stocks के quarterly result declare होने वाले है उसी stocks के list India Info Line की application में market शुरू होने से पहले ही हमें वो भेज देते हैं तो यह तीन बात मुझे बहुत ही अच्छी लगी है India Info Line की application में तो पहली है Singapore Nifty का हमें पता जल चाहता है दूसरा है इसमें alert रख सकते हैं तीसरा जिन-जिन company का quarterly result announce होने वाला है वो सवा 9 बज़े के पहले ही हम उनका list निकाल सकते हैं और हम उसका market watch में group बना के रख सकते हैं और हमें जब इसका result डिकलर हो तो हमें पता चल सकता है इसने support break किया या तो resistance break किया इसके हिसाब से हम buy या sell का trade लगा सकते हैं तो friends और काफी लोगों ने मुझे कहां था किया आप trend market open hole ने से पहले market का trend किस तरफ जाने वाला है वो आप किस तरफ से पता लगाते हैं आप कैसे पता लगाते हैं तो कई हमारे viewers और subscribers ने ये questions मुझे बार बार पूछा था और comments में भी कई subscribers ने मुझे कहा था कि आप ये वीडियो क्यों नहीं बना रहे हैं तो मुझे थोड़ा time नहीं मिल रहा था तो आज ये वीडियो में ने बना कि आपको बता दिया है कि India Info Line की free app के जरिये आप ये तिन facility का बहुत ही अच्छी तरह से आप benefit लग सकते हैं यही application में और भी बहुत सारे benefits हैं तो time आने पर मैं इनके बारे में details से आपको बताऊंगा All the best मिलते हैं अगले वीडियो में and enjoy the trading अच्क आपको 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 भी बारे इन आपको आपको आपको